नमस्कार स्वागत आप सभी का देभूमी समाचार मैं मैं हूँ आपके साथ सुनील चौहान अब होते हैं रूबरो आश्की मेत पूर्ण खबरों के साथ मुक्यमंत्री पुषकर सिंग्धामी ने सचवाले में सशक्त उत्राखंड दोहजार पच्चिस के लक्षा को हासल करने के लिए परेटन विभाग कती तरफ से तयार किये गए अलप मद्य और दीरदकाले एक रोड मैप की समिक्षा के दौरान अधिकारियों को नुर्देश मुक्यमंत्री पुषकर सिंग्धामी ने का कि सरकार की तरफ से जो योशनाय चलाई जा रही है इन योशनाओं का लाब राज के सबी पात्र लोगों को मिले इसके लिए ऐसा सिस्टम विक्सित किया जाए जिसी ये पता चल सके कि कौन सा परिवार कि योशनाओं का लाब ल की जाएं गोहाटी में असम के क्रश्यमंत्री अतुल बोरा और शैरी विकास मंत्री अशोक सिंगाल ने उत्राखन के क्रश्यमंत्री गडेश जोशी ने शिष्टा चार भेट की इस मौके पर प्रदेश के सभी मंत्रियों के वीच कई मुद्दों पर विस्तार से चर्चा की गई है 27 दौरान क्रश्यमंत्री ने असम के क्रश्यमंत्री अतुल बोरा और शैरी विकास मंत्री अशोक सिंगल को उत्राखनाने का निवता दिया गोहाटी पहुचे क्रश्यमंत्री गडेश जोशी और असम के मंत्रियों से भी शिष्टा चार भेट की है सीम धामी के सक्त नरदेश के बाद उत्राखड में अवैद धार्मिक टिन्वाणों के खिलाब कारवाई बदस्तूर जारी है इस कड़ी में ना सिर्फ देरादून, उदम सिंग नगर और हरिद्वार जैसे मैदानी जिलों में बनाई गई मजजारों पर कारवाई हो रही है तो वहीं बद्रिनाद वन विभाक्त में बनी कई मजजारों को भी ध्वस्त किया गया है इस तरह अब तक राज में अवैद रूप से बनाई गई 388 मजजारों को हटाया जा चुका है आपको बतादे प्रदेश में लेंड जिहात को लेका शिकायत है सामने आने के बाद मुकी मंत्री पुष्का सिंगधामी ने प्रदेश भर में अवैद धार्मिक निनमार हटाई जाने के निर्देश दिये थे जिसका असर राजबर के बन प्रभावों में दिखाई दे रहा है ना सिर्फ मैदानी जिलों वलकि परवतिय शित्रों और तमाम बड़े धार्मिक इस्तलों के आसपास भी अवैद धार्मिक निनमार हटाई जा रहे हैं इस कडि़ी में बीते दिन पदरिनात वन प्रिभाव शित्र में भी कई मज़जारों को उठाने की कारवाई की गई आपको जनकर हरानी होगी कि बदरिनात वन प्रिभाव में वरभूमी पर 125 हैक्टिय वर भूमी पर अवैद धार्मिक निनमार किया गया था जिससे उठान प्रपुन कुछ डिवलोप्मेंट्स हुए है इसमें बदरिनाथ वन प्रभाग द्वारा 125 हेक्टर वन भूमी को अतिकरमन से खाली कराया गया है एक बहुत बड़ी उपलब्ती है जिसके में वन प्रभाग द्वारा पिंडर राजी में अतिकरमन पो हटाया गया है इसके अत अतिक 388 मजारों को और अण्ये जो हमारे सरकारी भूमी है वहां से हटाया गया है साथ ही में 41 मंदिरों को भी हटाया गया है भारतिय वन अधिनियम के जो सुसंगत दहरा है उसके अंतरगत प्रभाग वन अतिकारी सम्मन्दित अतिकरमन कारीयों को नोटिस जारी करते कोई डकैती के मास्टर माइंड पर प्रिशासन ने करवाई की है प्रिशासन की तरफ से डकैती के मास्टर माइंड महबूब अली के नई बस्ती कुडकावाला में बने अवैद घर पर बुल्डोजर चला दिया गया है इस दोरान तैसीलदार मुहमद शादाब और सी-ओ अनल प्रिशासन की मदद के लिए हम लोग यह आज उपस्तित हुए है भारती बायु सेना के विशेश प्रिमान से सुडाम नफसे नागरिकों को दिल्ली लाया गया है इसमें उत्राखंड के दो निवासी अनिल कुमार और अमित कुमार भी है मुक्यमंत्री पुश्कर सिंग्धामी के निर्देश पर इनके गंता विस्थान यानि की देरादून और हल्दवानी के लिए विविस्ता की गई है दोनों लोगों को ने उत्राखंड के मुक्यमंत्री पुश्कर सिंग्धामी का आभार भी व्यक्त किया है अब तक सुदान से उत्राखन के 30 नागरिक बापस आ चुकी है हल्दुआनी के SSP पंकजभट ने सेक्स रेकेट का खुलासा किया है SSP पंकजभट ने खुलासा करते हुए बताया कि इस मामले में पुलिस ने तीन महिला और तीन पुरुष को ग्रिफतार किया है सबी अबयुक्तों को हल्दुआनी से ग्रिफतार किया गया है पकड़ी गई मुख्यारोपी पश्रिमंगाल की रहने वाली है जो नावालिक लड़कियों को इसके जिसम फरोशी कराया करती थी इसके साथ ही पश्रिमंगाल के ही रहने वाले थे फिलाल पुलिस ने मामले में रिपोर्ट दर्शकर आगे की जाच शुरू कर दी है इसमें 14 तारिक को वेस्ट बंगॉल से एक सूसना प्राप्त हुई कि एक नावालिक जो बच्ची है उसको एक व्यक्ति रिल्वे स्टेशन की और लेके जा रहा है इस सूसना पर एंटी-हुमन ट्रैफिकिंग द्वारा काम किया गया उस बच्ची को रेस्क्यू किया गया यह जो ब्यक्ति था वो फरार हो गया इसके बाद जो उसका हाउस था उसमें जाकर के पुलिस द्वारा जो तलास करने की कोसिस की गई तो उसमें इनके दोरह कॉस्टे वाज की गई इसमें मुकदमा कायम करके तीन लोगों की पुलिस दोरह ब्यक्ति की गई महराशु से चारदा म्यातरा बराईश रुदालों को घोड़े सेガ इसके गर कर चवार जोड़्य की गया जोट लग गई जिसे SDRF ने रेस्क्यू कर अस्पिताल पहुँचाया आपको बता दें सम्वेदन श्रीले लाकों में SDRF की टीम हर पल और हर मुश्किल के लिए तैनात रहती है देरादून में ऑप्रेशन मर्यादा के अंतरगात पुलिस और सक्त हुई है सावजनिक इस्थानों पर उपद्रब करने वालों पर भी कारवाई हुई है इसी के तैट अभिहान चलाकर 19 लोगों को पुलिस ने ग्रिफतार किया है तो आपको बता दें पुलिस ने ग्रिफतार किया है इसी के तैट 19 लोगों ग्रिफतार किया है और पुलिस का ऑपरेशन मर्यादा लगातार जा रही है सावजनिक इस्थानों पर जो लोग उपद्रब करते हैं पुलिस ने पर सक्त कारवाई कर रही है आपरेशन मर्यादा देरादून में चलाया जा रहा है और 19 लोगों पर कारवाई की है जो विवस्ता को बिगाड़ने में कोई ऐसा काम करते हैं तो पुलिस लगातार सजग है देरादून में और आपरेशन मर्यादा चला रही है जो लोग असमाजिक तत्व हैं और जो ठीक से प्रदेश में काम नहीं करते पुलिस उनके खलाफ एक्शन मिले रही है देरादून पुलिस की एएनटीएफ की तावर तोर कारवाई जारी है नर्शा मुक्त देरादून उत्राकरण अभिहान के तहत ये करवाई देरादून पुलिस कर रही है एएनटीएफ टीम देरादून और थाने की एएनटीएफ टीम का संयुक्ति चेकिंग अभिहान जारी है जिसके तहत कोतवाली पटेल लगर और थाना क्लेम टाउन शेत्र के अंद्रगत हुक्का वारों की चेकिंग की गई है स्नाइपर डॉक को साथ लेकर ये चेकिंग अभियान चलाया गया है तो देरदुन पुलिस की एंटी एफ की ताबर तो चापे मारी है इस नीफर डॉक साथ में है और लगातार इन डॉक की मादियम से पता लगानी कोशिश की जारी है कहां पर हुक्का पार्टी जोती है इस मेल के जरिए और तमाम शेत्रों में ये धर पकड की जारी है कबारों की चेकिंग की जारी है परिटन नगरी रानी खेत में श्रेतर के सबसे बड़े राजके चिकेत साले में बड़ी डिस्टल एक्स रे मशीन कबार बनी हुई है बड़ी मशीन ना होने से मरीज परिशान रहते हैं आपको बता दें करीब 15 साल पहले 65 लाग की लागत वाली बड़ी डिस्टल एक्स रे मशीन यहां आई थी तीन से चार साल बंद पड़ी रही अस्पतार में मशीन लगाई गई तो इसने तीन से चार मेने में ही दम तोड़ दिया छोटी मशीन से बीश बीश में काम चला हुए अब इस बड़ी मशीन को खोल कर कबाड में डाला जा चुका है चिकित साले में करीब धाई दर्जन चिकित सक है विशशक के अधिकतम दर्जन भर होंगे अधिकतर मरीज यहां से सुविधाओं के अभाव में रैफर किये जाती है इसने बहुत समय तक कभी भी रगलर कारी नहीं किया और इनके टेक्निशन को कई वार यहां बुलाया गया और वो ठीक करके जाती थे तत्वता एक दो महीने वाई दे लगाता है फिर खराब होती जाती थे और जहां तक मेरी जारूकरी मेहत कि तीन-चार साल पहले आकर गिनके टेक्निशन द्वारा सर्विस इंजिनियर द्वारा बताया गया कि आप इस मसीन के पार्ट जो हैं उकलब नहीं हो पा रहे हैं तो आप रिपेरेबल नहीं है तो आप इस वैसे जो है की जानकारियां दी साथी मंदल में पूजा करने आए एक महला ने बताया यह व्रत सुहागिन महलाएं रखती है और पूजा अश्ट्रा के बाद शाम को जल ग्रहन कर व्रत का समापन किया जाता है अब जाता है जिसमें अपने पती की देगाई के लिए इत्रत रखा जाता है इसमें महले सुही नहीं पूरी पक्वान जो बना सकता है मंदीर में खुजा की जाती है वैसे को ब्रक्ष को लेकर हम घर पे भी कर सकते हैं लेकिन हमारा मन मता कि हम एक सामुही ग्रूप से ब्रक्त करें तो बहुत अच्छा लगए और वास्ता में जो ब्रक्ष के सभी मैला आएंगे हमने पुरी बेज बिज़ा आती है अच्छा नहीं लगता है लेकिन यह जो है अमारे हमारे हमारे पार पुजा पाट करें तब हम इस ब्रत की पुरी बेज़ा आते हैं और साम को पुजा करने के बाद सभी मैना जल लेंगी और भूजन करें लगसर में पुलिस को चकमा देकर अलग-अलग मामलों में अपराथ कर फरार चल रहे अपरादियों की अब खैड नहीं दरासल पुलिस ने अभिहान चला कर 32 इनामी अपरादियों को गिर्फतार कर जेल भीज़ दिया है जबकि बाकी के 11 फरार इनामी अभी भी पुलिस के रिडार पर है जबकि बाकी के रिडार इनामी और वांचीतों की गिरफतारी करी जिसमें कुछ सरेंडर भी हुए उनको स्ट्रेश भी मिला तो आप जो हमारे सरकल में है कुल मिलाके 11 ऐसे इनामी है जो वांचीत चल रहे हैं इन पे भी जलते जल कारवाई की जाएगी लक्सर में स्वास्त विभाग की ओर से एनम करमचारियों को HMIS के जरिये चिकितसा पोर्टल की जानकारी दी गई इसके तहएद बच्चों के टीका क्रड़की तमाम जानकारिया एप पर अप्लोड रहेगी BRC कारयाले पर आयोजित कारकरम की शुवाद ACMO डॉक्टर अनिल वर्माने की है और कहा स्वास्त समंदी किसी प्रिकार की जानकारी से हमेशा अपडेट रहना चाहिए ताकि अधिकारियों को इसकी जानकारी देने में दिक्कतें ना आएं कि हम आई पर आप इसको पर्सेंट हमारा टिका करन हगा है कि कि यहां तुलना श्ट्रेट प्र फिल ओप्र अग तो उसके साथ जहां हमारा विक इंदर शिंध करेंगे तो उसके बारे में हम सब लोगों को बुला कि सब लोगों को एक बार एक बार एक्सपर्ट किया तो तीक लगाए जाते हैं ये एंसी का रेइस्ट्रेंट किया जाता है उसका दो पोटल है अचाय मैस और रस्केस पोटल उसके अंतरगा जो हमाई नई एनम की भर्ची बड़कोट में एक लड़की को वहाँ ने टक कर मार दी पुरोला मुखिबास जार में सड़क किनारे हुआ ये हादसा पेश देखने को मिला हादसे की पूरी तस्वीर सिज टीवी कैमरे में कैद होगी बताया जा रहा है कि लड़की के सिर पर गंभीर चोटे आई है जिसे प्राथमिक उपचार के बाद हाइड सेंटर राफर कर दिया गया है तो आप देख सकते हैं तस्वीरों में बड़कोट से रागीर को वहाँ ने टक कर मारी है जिसको गंभी रूप से चोटे आई है आप तस्वीरों देख सकते हैं ये सीसी टीवी वीडियो हम आपको दिख जा रहा है तो रागीरों ने वहाँ ने टक कर मार दिया है तस्वीरों में आप देख सकते हैं बड़कोट की घटना बताई जा रही है लड़की दुकान से कुछ खरीद रही थी और पीछे से एक गाड़ी आई उसने टक कर मार दी जिसमें लड़की को काफी चोटे आई है उसको दूसरी अस्पिताल में रैफर कर दिया गया है और लड़की के आलत नाज़ुक बताई जारी उसके दिमाग में चोटे आई हैं और लड़की के आलत नाज़ुक बताई जारी रहागीर को वहाँ ने टक कर मार दिये पूरा मामला पास के लगे सिज़ टीवी कैमरे मे कैद हो गया कैबिनेट मंत्री चंदन रामदास की निधन के बाद बागेश्वर विधानसवा सीट पर आने वाले समय में उपचुना होगा जिसको लेकर बीजेपी कॉंग्रेस युदिस्ते पर तरणीती अक्तियार कर रही है माना जा रहा है कि नाम पर सस्पेंस के बाद तल छटने के में समय लगेगा मकर बयान बाज़ी का दौर दोनों पार्टियों में तेज हो गया है कॉंग्रेस उपचुनाओ को जीत कर विधायकों की संक्या बीज करना चाती है वहीं बीजेपी के लिए उपचुनाओ सीदे साख से जुड़ा हुआ है इस रिपोर्ट देखिया बाज़्चुर विधायन सवा के उपचुनाओ को लेकर उत्रकंड में सियासी पारा हाई होने लगा है भाश्पा और कॉंग्रेस दोनों एक दूसरे पार आरोप प्रत्यारोप लगा रहे है भाश्पा जाहें इस चुनाओ में वेवक्षी दोनों से ही प्रत्याशुना खड़ा करने के अपील कर रही है तो मैं कॉंग्रेस भाश्पा पर आरोप लगा रही कि कॉंग्रेस शासनकाल में जब उपचुनाओ हुए तो भाश्पा ने कभी भी एन्यम अपनी उपर लागू नहीं किया चुनाओ जीतने का भारजनता पार्ट अपना खरम तयार किया है और अच्छा होगा मैं तो सभी राधी दलों से अपील भी करूँगा कि बड़ी हार के लिए उनका कोई प्रत्यासी तयार होने वाला भी नहीं है और अब बागिस्वर चुनाओ भारजनता पार्टी कोई लड़िया तो प्रत्यान वहों से जीते गए मैं किसी भी में लिए कि यहां की उप्चुनाओ में मेरी कोई चाहत नहीं है और हमारे संगठन को चाहे प्रदेश संगठन और रासे मैं जहां चाहता हूँ जहां की मैं तयार हूँ अगर पार्टी वहाँ पर मेरे नापर विचार करेगी तो मैं एक पार्टी के चुनाब को लेकर बीजेपी ने अपनी जीत का दावा कर रही है तो मैं वेपक्षी दलों की जमानत जब्थ होने की बात कह रही है मैं कॉंग्रेश फाश्पा पर चुनाबी जमीन किसकते दे वेपक्षी दलों से प्रत्याशी ना उतारने की बात कह रही है चंदन रामदाश जी का जो दिहान तो हुआ है वो पुरे परदेश के लिए एक सदमे शिकम नहीं है तो इसलिए जो आम जनता है वो भी इस सदमे से उबरने के लिए परियास कर रही है और ताकि आने वाले दिनों में सब लोगों ने एक मन बनाया है कि भारती जनता पार्टी ने चंदन रामदाश जी को एक लंबे अर्से से देखा है और उनके काम को भी सराहा है तो ऐसे मैं भारती जन्ता पार्टी का जो आम कारे करता है वो मानिश चंदर नामदाजी के काम से परवावित है और उनके कमी को जो है कैसे पूरा किया जाएगा बहुत ही हास्यासपत बयान था आज समाचार पत्रों के माध्यम से हमको भी पढ़ने को मिला इसका मतलब भारती जन्ता पार्टी को पता चल चुका है कि उसके पैरों के नीचे से सियासी जमीन खिसक रही है उनको पता है कि उन्होंने दलितों के लिए प्रदेश के अंदर औ कुछ नहीं किया उनको पता है कि सल्ट में जगदीश हत्याकान और उत्तरकाशी के मोरी में जो आयूश को रात भर कोईलों से जलाया गया उसके चलते दलित समाज खासा नाराज है और चन्दन रामदाजी की जो मृत्यू है वो अपने आप में प्रस्म चिन्द बनी हुई बागेश्वर विधार सवाव में हमें सबसे अधिक मत पतीशत्रात हुआ था और बागेश्वर की जन्ता आम आदमी पार्टी के साथ खड़ी है ऐसा हमें उमीर है कि बागेश्वर का फुट चुनाव हम जिटने जा रहे हैं और ये भी कहा जा सकता है कि जिस मेकार से भार अधियाकान का मामला सामने आया और जो आठ खड़ी को जो परदेश की युगाओं के साथ लाटी चाल हुआ उसके मदे नजल भी हम पूर रूप से अश्वर्ट है कि बागेश्वर कुट चुनाव आम आदमी पार्टी जीत रही है मसूरी को दो सो साल पूरे होने पर विवाद के बाद हम मसूरी के निर्माड करणाब कैप्टन यंग को लेकर भी विवाद शुरू हो गया है मशूर इतिहासकार गोपाल भारत द्वाश ने बताया कि मसूरी के निर्माड की नीव कैप्टन यंग ने नहीं बलकि कैप्टन मैक मिलने रखी थी उन्होंने बताया कि कैप्टन यंग की तरफ से मसूरी के निर्माड में एहम सहोग किया गया लेकिन ये कहना बिलकुल गलत है कि कैप्टन यंग ने मसूरी का निर्माड किया उन्होंने का कि मसूरी के निर्माड में बहुत से अधिकारियों का हाथ है जिसके द्वारा बिटिश सरकार को मसूरी बनाए जाने की पैरवी की गई थी जो सर्वेयर जनरल थे उसमें 1817 में सर्वेयर जनरल बने जोर्ज एब्रस से वह वहां पर आये थे उन्होंने अपना नाम वहां पर लिखा और एक जॉइंट मेजिस्ट्रेर थे ततकाली सारनपूर के उनका वहां पर नाम है और एक गार्डनर थे एंग्लो इंडियन और देवर बड़े ग्रेट लोग थे ऐसा नहीं था कि कोई लेमें था और जैसा मैंने आपको बताया कि 1814 के बाद जब ये एरिया देरादून वैली और मसूरी और ये एरिया बिटिशर्स के उसमें अक्यूपेशन में आ गया उनके राज्य के अंदर आ गया तो वो लोग सरवे भी कर रहे थे और वो मसूरी आया करते थे मसूरी उस समय नाम नहीं दिया गया था लेकिन मसूरी की नौर्थ की जो पहाड़िया थी देराद उनको वो पिक्निक मना रहे हैं या हंटिंग कर लें शिकार कर लें यहां आते थे वेरियस कई लोग आते थे और फिलाल देव भूमी समाचार में इतना ही बाकी खबरों के लिए आप बने रहें इंडिया वाइस के साथ तब तक के लिए नमस्कार